अगर आप लोग बाहर जाना चाहते हैं, बाहर तालीम हासिल करना चाहते हैं, बाहर सेटल होना चाहते हैं, तो ये वीडियो बहुत गोर से देखना, प्रशिश भी कर, उम्मीद भी रख, रास्ता भी चुन, फिर इसके बाद थोड़ा सा मुकदर तलाश कर. दोस्तों, 2022 में 15 लाग से भी ज्यादा पाकिस्तानी इंडिवेजूल्स पाकिस्तान से बाहर मूव किये हैं, ये बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है, पांच सालों में इंफलेशन का हाल ये है कि सिवे की प्राइस 25 लाग से 6 लाग हो गई, 55 लाग की टोयोटा फॉर्चुनर आज 1 करोड 32 लाग की है, गोल्ड की कीमत पिछले एक साल में 58,000 रुपे बढ़ चुकी है, तेल की बढ़ती कीमतें भी आपके सामने ही है, और रिसेंटली इसलामबाद में पुलीस के 1665 जाब रोल्स के लिए 30,000 से भी जादा लोगों ने अपलाय किया, हमारे मुल्क की उस तरफ जा रही है जिस तरफ सोडान है, यानि के मुल्क में कोई नहीं रहना चाता, हर बंदा बाहर की दरफ भाग रहा है, अभी पिछले दिनों कुछ यूट्यूबर्स ने ये भी बोला कि आप अपना मुल्क छोड़ दें, आप पाकिस्तान छोड़ के चले जाएं, मै मैं सिर्फ आपको ये बोलता हूँ कि अगर आपकी फैमली में से एक शक्स पाकिस्तान से बाहर चला जाएगा, और बाहर जाके काम करेगा, मेहनत करेगा, तो आपकी फैमली के फाइनेशल हालात बहुत बहतर हो जाएंगे, और हमारे मुल्क को भी फाइदा होगा जब जब आप अमाजान में 50 डालर की चीज़ खरीदते हैं, और फॉर एक्जेमपल आपको अमाजान वाले 12,000 चार्ज करते हैं, और आप मिजान बैंक के थूपे करते हैं, तो मिजान बैंक आपको मेवी 2-3,000 उपर चार्ज करेगा, ओपन मार्किट डालर रेट के लिहाज से, तो उसके बाद वो ट्रैसेक्शन पूरी की जाएगी, अभी साल 2023 आ गया है, हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है, मैंने ये भी नोट किया कि हमारे पाकिस्टानी फेस्बुक ग्रूप्स में बहुत ज़दा बैक्लैश मिलती है, अगर कोई भी बंदा कॉमेंट करता है कि जी मैं बाहर जाना चाहता हूं, मुझे गाइड करें, मुझे पॉर्चिगल का वीजा चाहिए, मुझे अमेरिका जाना है, मुझे गाइड करें न्यूजीलेंड के लिए, औस्ट्रेलिया के लिए, यॉरप के लिए, यूके के लिए, तो लोग आगे से उसको बहुत सनब करते हैं लोग आगे से उसको बुरा भला कहते हैं कि तुम मुल्क छोड़के क्यों जा रहे हो दोस्तों मेरी पूरी फैमिली और मेरे रिष्टेदार भी सारे पाकिस्तान से बाहर नहीं है लेकिन मैं पाकिस्तान से बाहर हूँ ताकि अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सको मैं नहीं बोलता अपना बोरिया बिस तरह बंद करके पाकिस्तान से चले जाएं लेकिन आपके घर का एक फर्द जब फॉरन करंसी में कमाएगा तो आपकी जिंदगी बहुत असान होगी और मुल्क को भी भरपूर फायदा होगा अब दोस्तों आपने एक चीज याद रखनी है कि अगर आपने कैनेडा जाना है या आपने आस्ट्रेलिया जाना है आपको IELTS के अंदर अच्छा स्कोर लाजमी चाहिए कैनेडा के लिए आपको minimum 7 चाहिए आस्ट्रेलिया के लिए आपको minimum 6 चाहिए लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि अच्छी तयारी करें और कोशिश करें कि आपका score 8 हो दोस्तों अगर आप 30s में हैं 40s में हैं और आपकी family है और family के साथ आप move करना चाहते हैं आपके already बच्चे भी हैं तो फिर मैं आपको Canada recommend करूँगा अगर आपकी priority पैसा बनाना है अगर आपकी उमर young है आप 20s में हैं तो आपके लिए Australia एक बहुत अच्छी option है COVID से पहले अगर आप Australia as a student जाते थे तो आपको सरफ 20 घंटे allowed थे काम करने के लिए आप पढ़ भी सकते हैं और साथ जॉब भी कर सकते हैं लेकिन अब COVID के बाद से उन्होंने ये restriction उठा दी है तो आप maximum hours काम कर सकते हैं अब यह आपके उपर है कि आप अपने आपको कितना घिसा सकते हैं दोस्तों Australia के बारे में ground information लेने के लिए मैंने बिलाल भाई से रापता किया बिलाल भाई से मेरी दोस्ती हुई थी दुबई में उन्होंने दुबई में बहुत पीक देखी अपने काम में उन्होंने बहुत तरक्की की और दुबई से वो Australia मूव कर गए मैंने अपने struggling days में बिलाल भाई से दोस्ती की उन्होंने मुझे बहुत guide किया जब दुबई में मेरे पे अरूज आया तब तक बिलाल भाई ऐस्ट्रेलिया मूव कर चुके थे उसके बाद मैंने दुबई में बहतरीन टाइम गुजारा और मैं फिर फाइनली इटली मूव कर गया तो मैंने बिलाल भाई को वीडियो कॉल की और बिलाल भाई से पूछा कि आस्ट्रेलिया जाने के लिए क्या प्रोसीजर है तो दोस्तों पहली बात ये है कि अगर आप उस्ट्रेलिया जाते हैं as a student तो आपने अपनी तालीम को मुकमल करना है और आपने पढ़ने जाना है अपने युनिवरसिटी अपने इंसिट्यूट आपने स्किप नी करना क्योंकि वो आपकी बेस है वहां रुकने के लिए वह छे महीने का कोर्स भी कर सकते हैं और दोस्तों आपका गोल ये होना चाहिए कि आपने ऑस्ट्रेलिया जाना है अपनी एजुकेशन शुरू करनी है साथ-साथ अपने जॉब शुरू करनी है और छे मां के अंदर-अंदर आपने अपनी टी-ार के लिए अपलाए कर देना है टी-ार बोले तो temporary residence और एक दफा आपको temporary residence मिल जाएगी तो आप वहां पर रुख सकते हैं अपने काम को continue कर सकते हैं और अपने टी-ार स्टैटस को renew भी करवा सकते हैं लेकिन याद रहे औस्ट्रेलिया में आपको इससे ज्यादा benefit नहीं मिलेगा अगर आप ऐसे student वहां पर अगर आपकी priority पैसा बनाना है और दुबारा वापिस पाकिस्तान मूफ करना है तो इसलिए हाँ से student-based Australian visa आपके लिए beneficial है अब दोस्तों एक और बड़ी interesting बात है कि आपकी PR का status आपके area पे बहुत depend करते हैं अगर आप main areas में रहते हैं जैसे Sydney है तो वहां पे PR लेना बहुत मुश्किल है अगर आप किसी regional zone में रहते हैं तो वहां पे PR लेना असान है आएं देखते हैं बिलाल भाई ने इस बारे में क्या बोला Australia में जॉब सेनेरियो और Australia में एजूकेशन के बारे में भी बिलाल भाई ने कुछ बातें बोली हैं तो आएं वो देखते हैं उसके लावा रीटेल में जॉब्स कैफे में जॉब्स ठीक है बेकरी में जॉब्स मतब आप यू नेम इट आपको हर जगा वहां पे देशी मिलेगा अब दोस्तों आपने एक चीज़ याद रखनी है कि Australia बहुत महंगा है अगर आप वहां पे जाएंगे तो education भी महंगी है रहना भी महंगा है खर्चे भी होंगे तो उसके लिए आपको 12-12 घंटे भी नौकरी करनी पड़ सकती है इवन कुछ लोग 14-14 घंटे भी 2-2 नौकर करते हैं अगर आप मेहनत के लिए तयार है तभी आपने पाकिस्तान चोड़ के जाना है अगर आपका जी गबराता है दिल नहीं लगेगा ऐसे है वैसे है तो फिर नहीं जाना वहां पे देशियों को even 12 डॉलर पर आवर दिया जाता है लेकिन minimum wage 19 डॉलर पर आवर है और पर आवर पर गुजारा तभी हो सकता है अगर आप बहुत से घंटे जॉब करें तो आपने ये सब चीजे माइंड में रखनी है आपको वहां पे tax filing भी करनी होगी आपको जो income आप कमा रहे हैं वो सही तरीके से show करनी होगी especially for PR आपसे government कभी भी tax filing के बारे में सवाल कर सकती है आपके account को चेक किया जा सकता है especially अगर आप TR apply करेंगे अब दोस्तों ये चीज़ बहुत interesting है कि बिलाल भाई जब वहां पे गए थे तो directly PR पे गए थे और आप भी ये कर सकते हैं मैं आपको एक रास्ता बता देता हूँ आप में से वो लोग जिन्होंने bachelor's मुकमल कर लिय है या master's कर रहे हैं या master's कर लिया है आप Australia में PhD के लिए apply कर सकते हैं अगर आप वहां पे PhD के लिए apply करेंगे तो आपको PR भी मिलेगी और आपको education भी बिलेगी वहां पे PhD की degree मिलेगी और आपकी life बन सकती है अगर आपको Australia की PR मिल जाती है तो आपके पास वही rights होंगे जो citizen के पास rights हैं सिवाए ये कि आप vote नहीं कर सकते और मेरा नहीं ख्याल ये कोई बहुत बड़ी बात है तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने ज्यादा बात की है Australia की इस वीडियो का part 2 भी आएगा मैं इसका part 2 भी बनाऊंगा और part 2 में हम लोग बात करेंगे Canada के बारे में Canadian PR के बारे में और पर एंट पर comparison करेंगे कि इन में से आपके लिए बहतर क्या है बाकी बिलाल भाई ने वीडियो कॉल में देशियों के लिए एक मशवरा भी दिया था तो आएं देखते हैं वो मशवरा क्या है देशियों से बाच के रहे हैं अपनी इंकम कभी किसी से शेयर ना करें आप क्या कर रहे हैं किसी को मत ठीक बताएं especially देशियों को तो बिल्कुल ना बताएं गोरे को कोई पर ने पर आप क्या कर रहे हैं आपको तक़लीक हैएपके घर में को मसला है उसको आपकी जिंदगी से कोई ले ना देना नहीं है और देशियों को आपकी जिंदगी से लेना देना है लेज़ लीज लीज़ में आलॉन दोस्तों एक बात याद रहे कि मैं और मेरे दोस्त हम सब का बैग्राउंड और फैमिलीज पाकिस्तान में हैं तो ऐसा नहीं है कि हम लोग पाकिस्तान से दोड़ गए में और हमारा पाकिस्तान से कोई तालुक नहीं है लेकिन अगेर रोजी रोटी की तलाश में हिजरत करना तो सुनत भी है तो मेरा नहीं ख्याल इसमें कोई हर्ज है नाजरीन 2023 शुरू हो चुका है और मेरी दूआ है कि 2023 पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन साल हो और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि नमाज के बाद अपने लिए मेरे लिए और हमारे मुल्क के लिए दूआ जरूर कीजिएगा और मैं इस वीडियो का एक तताम करूँगा एक शेयर से फला फूला रहे यारब चमन मेरी उमीदों का जिगर का खून दे दे कर ये बूटे मैने पाले है दोस्तों अपना ख्याल रखें अपने प्यारों का ख्याल रखें और मुझे दूआउं में याद रखें आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी एक नए व्लॉग में तब तक के लिए अल्ला हाफिस पैसे लेता था तो वहाँ ने उसने प्रूफ तो वहाँ पे उसने शो नहीं किया लेकिन उसकी जो स्टेटमेंट अफ अकाउंट थी उसके अंदर पैसों की वेरिएशन उसकी इंकम से ज्यादा शोरी थी तो उन्होंने वहाँ से बचा कि भी तू अपनी फीस कुद दे रह बचास को एजना है वो आपको मिलता है थी